आइए नज़र डालते हैं आज के मार्केट की और आज का मार्केट Nifty 50 कुछ अस्सी पॉइंट डाउन हुआ है और सेम bank Nifty भी अस्सी पॉइंट के करीब डाउन हुआ आज का मार्केट। देखते हुए Nifty 50 का चार्ट कैसा रहा है। देखते हैं आज का मार्केट कैसा रहा Nifty 50 में। आज मार्केट स्टार्ट हुआ है सत्रह हज़ार छः सौ सत्तर पे और मार्केट ने थोड़ा सा अप मूव दिखाया, उसके बाद बट सत्रह हज़ार सात सौ सोलह पे वहाँ पे रुक गया। फिर बाद में वहाँ से मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया, उसके बाद मार्केट आया थोड़ा सा नीचे, उसके बाद साइड वे रहा मार्केट और मार्केट एक बजे उसके बाद मार्केट ने वापस रेजिस्टेंस लिया ऊपर से और उसके बाद मार्केट आप देखोगे तो रेजिस्टेंस है ना अपना, थोड़ा पीछे चलेंगे और आप देखोगे तो अपना जो रेजिस्टेंस है वो पहले सपोर्ट की तरह काम कर रहा था, जहाँ से मार्केट ने अप मूव लिया था, आज मार्केट ने वहीं से डाउन मूव लिया है। आप देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये उन्नीस अगस्त की बात है जहाँ पे मार्केट ने वहीं से सपोर्ट लिया था और आज मार्केट ने वहीं पे रेजिस्टेंस लिया है। एक बार मार्केट नीचे आया, यहाँ पे दूसरी बार मार्केट थोड़ा सा नीचे आया, उसके बाद तीसरी बार मार्केट ज़रा सा नीचे आया, उसके बाद मार्केट ने वहाँ से लोअर ही मार दिया। सत्रह हज़ार सात सौ पच्चीस से डायरेक्ट मार्केट ने सत्रह हज़ार चार सौ छियानवे तक आया। उसके बाद यहाँ से मार्केट थोड़ा सा ऊपर जाने की कोशिश कर रहा था। तो आप देखोगे तो यहाँ पे जो सपोर्ट है मार्केट का आज का, उसने भी कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस लिया है, वो भी आपको मैं बता देता हूँ। तो आप देखोगे तो यहाँ पे भी एक सपोर्ट है चौबीस अगस्त पे नौ फोर्टी फाइव के बीच में, और दूसरा आपको मैं बता देता हूँ। और अगर शेयर मार्केट में जो पहले से काम कर रहे होंगे उनको ये आइडिया होगा कि जहाँ पे अपना आज रेजिस्टेंस है तो वहाँ पे पहले सपोर्ट रहा करता होगा। तो आप देखोगे तो यहाँ पे आपको पॉइंट बता देता हूँ ठीक से, सत्रह हज़ार पाँच सौ पाँच है यहाँ पे। अभी आपको मैं बताता हूँ मार्केट ने आगे कहाँ पे रेजिस्टेंस लिया होगा, सपोर्ट लिया होगा। थोड़ा सा पीछे चलते हैं मार्केट के, तो मार्केट देखोगे तो यहाँ पे और पीछे दिख नहीं रहा होगा आपको, बट यहाँ पे देखोगे तो मार्केट यहाँ पे साइड हो रहा है और मार्केट ने यहाँ पे से अप मूव दिखा, ऊपर से मार्केट यहाँ पे डायरेक्ट गैप अप ओपनिंग हुआ था डायरेक्ट। उसके बाद मार्केट ने क्लोजिंग दिया था सत्रह हज़ार छः सौ नब्बे पे। अभी पास आते हैं मार्केट कैसा रहा यहाँ पे, रुक जाइएगा दो मिनट। जैसे मार्केट देख रहे हो सत्रह हज़ार पाँच सौ दो है और यहाँ पे मार्केट देखोगे तो क्लोजिंग तीन पंद्रह पे सत्रह हज़ार पाँच सौ सात पे, और ये आप देखोगे यहाँ पे चौबीस अगस्त नौ पैंतीस पे मार्केट ने वहीं से सपोर्ट लिया वापस।
उसके बाद आपको मैं बताता हूँ आगे और। आप ये पॉइंट देखोगे कि यहाँ पे मार्केट ने जो ये आज सपोर्ट लिया, जो 24 तारीख को सपोर्ट लिया, और ये जो 23 तारीख को है जहाँ से मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया था तेईस अगस्त ग्यारह बज के पैंतीस मिनट पे, आप देखोगे यहाँ पे मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया हुआ है। यहाँ से मार्केट नीचे आया था वही पॉइंट से, बट अभी वो जो रेजिस्टेंस है वो आज सपोर्ट बन गया मार्केट का। तो आप ये ध्यान में रखिए कि जो रेजिस्टेंस पहले था वो आप सपोर्ट बन सकता है, जो सपोर्ट है वो रेजिस्टेंस बन सकता है। तो देखिए मार्केट यहाँ पे जो तेईस तारीख को था वो रेजिस्टेंस था अपना, और यही आपको रकम के हिसाब से बता देता हूँ, सत्रह हज़ार पाँच सौ दो है और आज मार्केट सत्रह हज़ार पाँच सौ के करीब, जहाँ से उसने वापस सपोर्ट लिया है जो पहले रेजिस्टेंस था। और उसके पहले भी जो मार्केट ने सपोर्ट लिया था नौ पैंतीस पे चौबीस तारीख को, वो भी सत्रह हज़ार पाँच सौ के करीब है। आप देखिए यहाँ पे सेम दो बार मार्केट ने वहीं से सपोर्ट लिया है। अब देखते हैं कल का क्या मूव होगा। आज तो एक्सपायरी की डेट थी, मार्केट हो गया थोड़ा सौ पॉइंट डाउन आया, बट ठीक ही हो गया मार्केट। बट मार्केट आप देखोगे तो यहाँ पे साइड वे भी रहा है। आप देखोगे तो यहाँ से बाईस तारीख से लेकर के देखोगे तो यहाँ तक साइड वे भी मार्केट रहा है। आज एक्सपायरी का दिन था तो इसलिए थोड़ा मार्केट ऊपर गया, फिर बाद में वहाँ से मार्केट वापस नीचे गिरा। ओपन अच्छा दिया मार्केट ने, बट लास्ट में नीचे सत्रह हज़ार छः सौ बयासी में ओपन किया था मार्केट ने आज, और सत्रह हज़ार पाँच सौ के करीब मार्केट ने क्लोजिंग दी आज। आज Nifty 50 का हाल ठीक नहीं रहा है। देखते हैं bank Nifty का चार्ट कैसा है फिर। चलिए देख लेते हैं Nifty बैंक का चार्ट आज का। यहाँ पे देखेंगे तो आपको दिखेगा आज मार्केट ने ओपन कहाँ से किया था, उनचालीस हज़ार दो सौ छः पे ओपन किया था। थोड़ा सा गैप अप ओपनिंग था, तीस चालीस पॉइंट का गैप अप ओपनिंग था, ज़्यादा कुछ नहीं था इसमें। वहाँ से मार्केट ने ओपन किया, उसके बाद मार्केट ने उनचालीस हज़ार तीन सौ अड़सठ पे कंप्लीट किया। वहाँ पे वापस मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया और मार्केट वहीं से साइड वे हो रहा पूरा का पूरा मार्केट। खाली उनचालीस हज़ार दो सौ अट्ठाईस और बोले तो उनचालीस हज़ार चार सौ उनहत्तर के बीच में ही साइड वे रहा मार्केट। और वहाँ से बोलेंगे तो एक बार जब सपोर्ट लिया मार्केट ने, सपोर्ट रेजिस्टेंस लिया मार्केट ने उनचालीस हज़ार चार सौ तीस पे, फिर बाद में मार्केट ने वहाँ से गिरना चालू किया और मार्केट लास्ट में जो एंडिंग हुई अपनी तीन तीस पे, वो अड़तीस हज़ार आठ सौ तैंतालीस पे। तो आज Nifty 50 डाउन रहा अस्सी पचासी पॉइंट और सेम bank Nifty भी उतना ही रहा अपना आज का, ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ा इसमें, मार्केट थोड़ा सा डाउन हुआ। बताइएगा आज की अपडेट कैसी लगी, और आपको डेली ऐसे अपडेट मिलते रहेंगे और डेली ऐसे अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हम आपको डेली के डेली ऐसे अपडेट देते रहेंगे।